Namaskar dosto, मैं हूं लिटन और आप सबको आपका अपना चैनल ltechnical पे स्वागत है। तो दोस्तों क्या हाल चाल है आप सबका? I hope आप सभी लोग सही होंगे।
दोस्तों जैसे कि आप लोगों को पता है Samsung Galaxy S21 FE 5G जनवरी 2022 को लॉन्च हुआ था, बट S22 का FE version means fan edition launch नहीं हुआ था। तो तब सभी ने सोचा था कि शायद अभी और फैन एडिशन देखने को नहीं मिलेगा, जिससे रिलेटेड मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो भी बनाया था जहां पे मैंने बताया था कि एक रिलायबल लीकस्टार के मुताबिक हमें और फैन एडिशन देखने को नहीं मिलेगा। बट अभी जो न्यूज निकल के आया है वो आप लोगों को खुश कर देगा। जी हाँ दोस्तों, अभी अभी एक रिपोर्ट आया है सैम मोबाइल की तरफ से, जहां पे बताया जा रहा है कि Samsung Galaxy S23 का FE वर्जन क्वार्टर फोर में लॉन्च होने वाला है, means any time between October and December. Sam mobile publication ने यह भी क्लेम किया है कि इसी गैलेक्सी S23 FE में Exynos 2200 SoC देखने को मिलेगा in all region. Means S21 FE में कुछ कंट्री में स्नैपड्रैगन का चिपसेट था और कुछ में एक्सिनोस का था, बट S23 FE में वर्ल्ड वाइड एक्सिनोस का चिपसेट देखने को मिलेगा। बताया जा रहा है कि इसमें 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा देखने को मिलेगा और 4500 mAh का बैटरी देखने को मिलेगा, जो मे बी 25 वाट चार्जिंग सपोर्ट के साथ आएगा। इसमें दो स्टोरेज ऑप्शन देखने को मिलेगा, एक होगा 128 जीबी और दूसरा होगा 256 जीबी, और रैम इसमें सिक्स जीबी और एट जीबी देखने को मिलेगा। According to the source, the Galaxy S23 FE will have model code S M S seven double one X, which will be in line with the model designation for Samsung's recent S series flagships.
तो दोस्तों अगर आप लोगों को मेरा ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में जो बेल आइकन है उस पर भी प्रेस करके ऑल कर दीजिएगा। और अगर आप लोग मुझे INSTAGRAM पर फॉलो करना चाहते हो तो मैं मेरा INSTAGRAM का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे दिया हूँ, आप लोग वहां से जाकर मुझे फॉलो कर सकते हो। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए stay tune and keep smiling.